एक बार फिल से स्वागत है आप क्लों का तो मैं बात कर रहा था तीसरे यूनिट की तीसरे यूनिट में मैंने आपसे ये कहा कि इसमें तथ्य संकलन की प्रविधियों के बारे में बात की जाती है तो तथ्य संकलन की मुख्य रूप से चार प्रविधिया हैं आप लोगों के कोर्स में एक तो अबलोकन दूसरा साक्षातकार तीसरी प्रशनावली प्रचोथा अनुसुची अब ये डिपेंड करता है अनुसंधान करता के उपर कि उनके अधियन की प्रकरती क्या है उनके अधियन में सम्मिलित होने वाली विभिन इकाईयां विभिन उतरदाता किस प् योग कर सकते हैं प्रतेक तथ्यसंधान के प्रविदी के अपने कुछ गुण होते हैं तो वहीं अपने कुछ सीवाय भी होती है तो यह अनुसंधान करता कि उपर ही निर्भर करता है कि वो तथ्यसंधान के लिए कौन सी प्रविदी को काम में लेने जा रहे हैं उसके सामाजिक अनुसंधान में बहुत ही महतोपून प्रक्रिया है क्योंकि निदर्शन ना केबल सामाजिक अनुसंधान को सरग और सुविधाचनक बनाता है वहीं सामाजिक अनुसंधान के लिए जो आवश्यक एक विशेश गुमिका रखता है और निदर्शन के भी बहुत सारे प्रकार हो सकते हैं और वो भी सामाज एक अनुसंधान की जो प्रकरती है उसके आधार पर एक रिसर्चर के द्वारा तैक किया जाता है इसके कौन-कौन से प्रकार हैं उनके बारे में भी हम बात करेंगे ज स्टेटिस्टिक्स इसमें हम सांख्यकी के गुण, सांख्यकी के दोश, सामाजिक अनुसंधान में सांख्यकी किस प्रकार से उप्योग में ली जाती है इसके बारे में सर्धानतिक बात भी करेंगे और इसके अलावा कुछ गड़ितीय समस्यां भी इसमें हमारे समक्ष पढ़ा होगा मीन मोड और मीडियन माध्य माधियका और बहुलक अलाकि सामाज इक अनुसंदान में सांख्यकी का बहुत ही जटलतम रूप भी देखने को मिलता है सांख्यकी के बहुत कई इससे कई अधिक प्रकार हैं लेकिन आप लोगों के से लेबस में ग्रेजुवेशन क कि अंदर केवल माधि माधि का और बहुलक पढ़ने जा रहे हैं जो कि आपने टेंध क्लास लिटी पढ़ा है अब इसमें जो गणीतिय प्रश्न आता है कोई एक गणीतिय प्रश्न आता है पंदरा नबर का जो निगंदात्मक्षेनी का प्रश्न होता है अगर आप सा ध्यान लगाएं तो वो प्रश्न आप हल करने की स्तिति में होते हैं और उसका बहुत बड़ा एडवांटेज आपको मिलता है एडवांटेज क्या जैसा कि गणीत के बारे में हम लोग यह मानते हैं कि अगर किसी प्रश्न का उत्तर सही किया जाता है तो पूरे में से अगर करके भी हम इन पृष्णों को हल कर सकते हैं तो अगर हम इन पृष्णों को हल करें तो औव्यस सीधी सी बात है कि इस प्रश्न को हल करने में तुल्णात्म को रूप से जो दूसरे निबंदात् doorway कि प्रशन ए उनकी दुल्णा में बहुत कम समय लगता है यह इंकी आ से गुंदा कर सकते हैं ये लोगा तो इस सरा से आप लोगों के ये पांच यूनिटे हैं गरें तब करेंगे ये फेर्स्ट पिपर की साथ आपने और सेकिंड पेपर में भी आप लोगों का जो सिलेबस है इसमें पांच थिंकर्स हैं और स्कॉंट इमाई दुकिन, काल मार्क्स, मैक्स वेबर और पिठ्रिम सो रोकिन इन पांचों ही समाज शास्त्रियों के द्वारा पांचों ही विचारकों के द्वारा विविन प्रकार की अवधारने और सिध्धान प्रतिपादित किये हैं उनको आपको समझना है और उनको परिक्षा के के अंदर एक सिस्टमेटिक तरीके से लिखना है या पेशा आप लोगों से की जाएगी तो अगली क्लास में अगली क्लास में हम सामाजिक अनुसंधान क्या है इसका अर्थ इसकी परिभाशा इसके उद्देश्यों के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे तो मिलते हैं झाल